ओम नमेशिवाय ओम नमेशिवाय अगर आप बहुत दिनों से बहुत महिनों से बहुत सालों से परिशानी में हैं या तकलीफ में हैं या कुछ समय से आपके घर में संकट आ चुका है तो आप अपने संकट से कैसे बाहर आएं ये बहुत ही आसान और बहुत ही सरल तरीके से आ लोग्रह जो हैं मोखेत तकलीव देते हैं पहला है शनी और दूसरा है राहू अगर आपके जीवन में राहू की महादशाय चल रही है तो आप संकटों में घिरी रहेंगे दूसरा है शनी शनी की साड़े साथी चल रही हो, ढहिया चल रही हो या शनी की महादशा चल रही हो उसमें कई सारी पीडाय, कई सारी तक्रीफे विक्ति को जिलना पड़ता है तीसरा और महत्पून बात होता है कि इन सब चीजों में विक्ति का जो सोचने का तरीका है वो बहुत negative हो जाता है आप बहुत जादा negative हो जाते हैं सब दूर से रास्ते बंद हो जाते हैं कोई भी मदद हमारी नहीं करना चाहता फिर कहीं बार ऐसा भी होता है कि मदद है सब कुछ है लेकिन उसके बाद भी बातें नहीं बन पा रही है अगर इसी situation है आपके साथ बनी हुई है तो इससे बाहर भी आएंगे आप और इन चीजों को अगर आप समझेंगे तो बहुत हद तक आपको फाइदा भी मिलेगा वीडियो को अगर अभी तक आपने like नहीं किया है तो like करें चेनल को अगर subscribe नहीं किया है तो subscribe करें और अगर अपनी कुंडली का analysis एक बार जरूर करवाएं ताकि यह जो समस्या है इसमें बहुत सारी चीज़े ऐसी भी होती है जो personal कुंडली के माद्धे हमसे देखी जाती है जो screen पर number चल रहे है WhatsApp पर appointment लेकर हमसे बात कर सकते है सबसे पहले तो अपने जितना भी negativity है खुद को बहुत positive करें positive ही सोचना है अपनी आदत जो negative हो चुकी है positive ही सोचना है दूसरी बात है कि बजरंग भान का सुबह और शाम दोनो time जब करें क्योंकि शनी जो है वह हनवान जी की सेवा करते है शनी उनका कभी भी कोई गलत प्रभाव करता है आप जाड़न कर सकते है और जोधी बात जो शाएद आपको धीवन में अपनानी चाहिए कुछ भी हो जाये आपने इस्ट पर पूर्ण यकिन रखे अपने इस्ट पर जितना यकीन आपका होगा उतनी जल्दी आपकी समस्चाव का समाधान जरूर होगा तो इन चीजों को फॉलो करें अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना शेर करना, कमेंट्स करना अमनमे शिवाए